वे में अरबों तारों में से एक है, जो ओरियन स्पाइरल ब्रह्मांड की मध्यवर्ती तारा है। सूर्य और पूरे सौरमंडल का केंद्र से सत्ताईस हजार से अट्ठाईस हजार प्रकाश वर्ष दूर है, जो तारों की व्यास में पचास हजार प्रकाश वर्ष है। सूर्य को एक परिक्रमा पूरा करने के लिए लगभग 240 मिलियन वर्ष लगते हैं। सौरमंडल का वातावरण अल्प है। निकटतम ताराएं प्रॉक्सिमा सेंटोरी और एल्फा सेंटोरी की डबल प्रणाली हमसे 4.2 से 4.4 प्रकाश वर्ष दूर हैं और केवल 10 प्रकाश वर्ष के भीतर 11 तारे हैं। सौरमंडल से हमारा मतलब है सूर्य और उसके चारों ओर घूमते हुए विभिन्न आकार के आकाशीय शरीर। सौरमंडल वह क्षेत्र है जहां सूर्य का गुरुत्वाकर्षण प्रमुख है। इसकी सीमा पर इसके आधार पर लगभग दो प्रकाश वर्ष व्यास का एक गोला होता है। सूर्य का गुरुत्वाकर्षण सबसे निकटतम तारों के गुरुत्वाकर्षण के समान है। सौरमंडल पूरी तरह से सूर्य के विद्युतीय धारित तत्वों से भरा हुआ है, जो सूर्य द्वारा निकाले गए विद्युतीय आधारित कणों की एक निरंतर प्रवाह है। सौरमंडल में सूर्य, ग्रह, ग्रहों के चंद्रमा, उल्काएं और द्विगुणी तत्व यानी धूल और गैस से मिलकर बना हुआ होता है। सूर्य के चारों ओर आठ ग्रह घूमते हैं। इनमें से छह में चंद्रमाएं होती हैं, छोड़कर mercury और शुक्र हैं। ग्रह हैं mercury, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, Uranus और Neptune. ग्रह हैं चार पृथ्वी जैसे ग्रह और चार गैस विशालकाय, जिन्हें जोवियन ग्रहों के नाम से भी जाना जाता है। पृथ्वी जैसे ग्रह सूर्य के करीब होते हैं। वे छोटे और घने होते हैं, धीरे घूमते हैं और पतले हवाई वायुमंडल और कमजोर चुंबकीय क्षेत्र होते हैं। सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर लगभग एक ही तालमेल और एक ही दिशा में घूमते हैं। उनकी गति सीधी होती है, जिसका अर्थ है कि वे पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव से देखे जाने पर घड़ी की सांद्रता के विपरीत दिशा में चलते हैं। शुक्र और Uranus को छोड़कर उनकी प्रभागता सूर्य के लिए भी सीधी होती है। ग्रहों को सूर्य के गुरुत्वाकर्षण द्वारा घुमाया जाता है। सूर्य का भार पृथ्वी के ग्रहों के कुल भार से 750 गुना अधिक है। ग्रहों के बीच भी गुरुत्वाकर्षणीय बल होता है, इसलिए वे एक दूसरे के गति को प्रभावित करते हैं। ग्रहों के अलावा सौरमंडल में अरबों छोटे वस्तुएं होती हैं। उल्काएं लगभग हर जगह पाई जा सकती हैं।
मंगल और बृहस्पति के बीच अंतरिक्षीय धूल बेल्ट है, जहां एक बिलियन से अधिक एक किलोमीटर से बड़े एस्ट्रॉयड होते हैं। बाहरी बेल्ट, जिसे कुइपर बेल्ट कहा जाता है, Neptune के ग्रहांत के बाहर स्थित है, जहां कई हजार Pluto जैसे बर्फीले एस्ट्रॉयडों की खोज की गई है। 2006 से, से Pluto को अब ग्रह नहीं माना जाता है, क्योंकि Neptune के पार कई बड़े वस्तुएं मिल गई हैं। Pluto और कुछ अन्य बड़े एस्ट्रॉयड को ड्वार्फ ग्रह कहा जाता है। अधिकांश कॉमेट्स के आकारणिक चक्र अन्य वस्तुओं के से बिल्कुल अलग होते हैं। उनके लंबवत उल्लेखात्मक चक्रीय चक्र होते हैं, जिनका अर्थ होता है सूर्य के पास सूर्य के पास एक दूसरे से भिन्न आकारणिक विमानों के साथ सूर्य के पास नजदीकी छोटे से बड़े बर्फीले एस्ट्रॉयडों के कारण बिजली वायु के कारण एक दुर्लभ आकर्षक पूंछ बनती है। यह पूंछ सूर्य की ओर मुड़ती है। बिलियंस कॉमेट ओट क्लाउड में घूमते हैं। सौरमंडल के बाहरी क्षेत्र सूर्य से शून्य दशमलव पाँच से दो प्रकाश वर्ष की दूरी पर उन्नीस सौ पंचानवे से लगभग सौंदर्य के साथ साथ सौभाग्यशाली तारों के चारों ओर अनेक ग्रहों की खोज हुई है। इन सभी प्रणालियों में विशाल ग्रहों का सूर्य के चारों ओर घूमना होता है।